मोमोज़ का टेस्ट उसकी चटनी में छुपा है तो आज मैं आपके साथ है ना momos ki chatni की रेसिपी शेयर करूँगी। और ये जो आप मोमोज़ देख रहे हैं ना, ये वीट फ्लावर के बने हुए मोमोज़ हैं। अगर आप भी जानना चाहते हैं कि गेहूँ के आटे से मोमोज़ कैसे बनाए तो उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन में दे दूँगी, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो चलिए आज है ना street style momos ki chatni बनाएँ। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर है ना चार टमाटर लिए हैं। टमाटर को है ना हमें बड़े बड़े पीस में कट कर लेना है और momos ki chatni की क्वांटिटी है ना आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने चार टमाटर लिए हैं, जिसे बड़े बड़े पीस में कट कर लेना है क्योंकि हम इसे बॉईल करेंगे। अब मैं ना इसे एक पैन में डाल दूँगी और उसके बाद ना इसके अंदर डालेंगे हम मिर्च। तो यहाँ पर मैंने है ना सात से आठ है ना सूखी वाली, ये वाली लाल वाली मिर्च ली है और इसे डालने के बाद सात से आठ लहसुन की कलियाँ डाल देंगे, एक इंच अदरक के टुकड़े को है ना काट के डाल देंगे और फिर इसमें है ना नमक डाल देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें और चटनी अगर आपको कम तीखी चाहिए ना तो मिर्च की क्वांटिटी कम कर सकते हैं आप। तो इसके अंदर अब है ना मैंने एक कप पानी डाल दिया है। अब इसे गैस पे है ना रख देंगे गर्म होने के लिए, मतलब पकने के लिए सात से आठ मिनट के लिए ढककर। आठ मिनट के बाद आप देखेंगे ना टमाटर में से ना छिलका है ना जो इसका अलग होने लग जाएगा और ये थोड़ा ट्रांसपेरेंट सा हो जाएगा। तो बस हमें है ना इसे इतना ही पकाना है। अब इसे रख देंगे थोड़ा ठंडा होने के लिए और जब ये थोड़ा ठंडा हो जाए ना उसके बाद इसे मिक्सर के जार में डालकर इसे पीस कर इसकी चटनी बना लेंगे। तो इस चटनी को आप है ना ऐसे भी खा सकते हैं, पर अगर इसे आप और भी ज़्यादा टेस्टी बनाना चाहते हैं ना और लंबे समय तक स्टोर करके रखना चाहते हैं ना, तो इसके लिए क्या करना है कि पैन के अंदर डालना है तेल। यहाँ पर मैंने एक छोटे चम्मच के करीब तेल लिया है और चार लहसुन की कली को ना बारीक काट के डाल दिया है। लहसुन को ना हमें ज़्यादा भूनना नहीं है, बस हल्का सुनहरा कलर आने तक ही इसे पकाना है। और उसके बाद इसके अंदर जो हमने चटनी पीस के रखी है वो डाल देंगे और थोड़ा सा है ना मिक्सर के जार में मैंने पानी डाल के इसके अंदर डाल दिया है। फिर एक टेबल स्पून के करीब है ना मैंने इसके अंदर डाल दिया है सोया सॉस और इसे है ना तीन से चार मिनट तक हमें पकाना है। लास्ट में इसके अंदर है ना एक छोटी चम्मच चीनी डाल देनी है इसके टेस्ट को मेंटेन करने के लिए और फिर है ना चटनी बनकर तैयार हो जाएगी। आप है ना चटनी की थिकनेस को है ना आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। चटनी को ठंडा करके करेंगे सर्व। तो मोमोज़ की टेस्टी सी चटनी बनकर तैयार है। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ और वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।